चलिए, बहुत अच्छा एक प्रश्न सामने आया। प्रश्न है कि क्या goal keeper की जर्सी का नंबर वन, ट्वेल्व या सिक्सटीन ही होना कंपलसरी है? इसके अलावा कोई दूसरा नंबर goal keeper नहीं पहन सकता? तो जी बिल्कुल ऐसा कोई भी ज़रूरी नहीं है कि goal keeper की जर्सी का नंबर वन या ट्वेल्व या सिक्सटीन ही होना चाहिए। वन से लेकर नाइन्टी नाइन तक कोई भी नंबर goal keeper यूज़ कर सकता है। मैंने इसको पहले भी बताया है नंबर ऑफ़ साइज़ के बारे में। ट्वेंटी सीटर ट्वेंटी सेंटीमीटर जर्सी के बैक साइड पर आपका नंबर प्रिंट होना चाहिए एवं टेन सेंटीमीटर फ्रंट चेस्ट पर, उसी को हम चेस्ट नंबर कहते हैं। अक्सर हमने देखा है कई प्रतियोगिताओं में, टूर्नामेंट में, कि खिलाड़ियों के बैक साइड तो नंबर रहता है, किंतु फ्रंट साइड चेस्ट नंबर नहीं रहता। तो ये नियम के अंतर्गत नहीं आता। यदि आपको Handball का मैच खेलना है, अच्छे स्तर में आपकी टीम पार्टिसिपेट होनी है, तो निश्चित ही इन कमियों को आपको पूरा करना चाहिए। goal keeper का नंबर बिल्कुल अलाउ है, ये इस बात की चर्चा हम पहले भी कर चुके हैं। यदि कोई खिलाड़ी एज ए goal keeper अपना रजिस्ट्रेशन करता है और हाफ टाइम के बाद वो चेंज होकर एज ए कोर्ट प्लेयर बनता है, बिल्कुल बन सकता है, उसका अधिकार है, किंतु उसका चेस्ट नंबर वही रहेगा। कई बार ऐसी घटनाएँ हो जाती हैं कि जो goal keeper है, यदि उसको कोर्ट प्लेयर बनना हो तो किसी दूसरे का नंबर टी शर्ट पहन के वो कोर्ट में एंट्री कर देता है, या कोई दूसरा प्लेयर उस कीपर की जर्सी पहन के goal keeper बन जाता है, तो ये बिल्कुल भी ये नियम का उल्लंघन रहेगा। इसमें जो सब्स्टिट्यूशन फाउल के रूल एप्लीकेबल होंगे।
कोई भी प्लेयर goal keeper बन सकता, कोई भी प्लेयर goal keeper से कोर्ट प्लेयर बन सकता, कितने भी टाइम, कभी भी। इसके लिए कोई बाध्यता नहीं है। Handball खेल नियम में बाध्यता है, यदि आप goal keeper हो तो आपको आइडेंटिफाई कलर, अर्थात आपके कोर्ट प्लेयरों से डिफरेंट कलर की जर्सी पहनना पड़ेगी। इन नियमों का जो पालन करते हैं, एज उनके लिए कोई परेशानी नहीं होगी मैच के दौरान। तो ये काफ़ी अच्छा और एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। कई जगह ये भ्रांति है कि जो goal keeper है उसको सिर्फ एक नंबर या बारह नंबर या सोलह नंबर की जर्सी अलॉट की जाती है।